क्या कहना है बेटी को पढ़ा लिखा कर जब दूसरे घर ये भेजना है गरीबी में पली बढ़ी और जब घर वालों ने ये कहना शुरू किया तो निधी ने पुराने खयालात की बेडिया तोड़ दी और रात दिन महनत कर IPS की परिक्षा पास कर कलेक्टर बनी पुरा घर एक तरफ था और निधी की मा एक तरफ थी मा ने बेटी की पढ़ाई के जजबे को ताकत दी और कहा कि जा बेटी करियर बना निधी ने मा के विश्वास को वो उचाई दी जिसकी घर वालों ने कलपना भी नहीं की थी निधी जारखंड के संदरी की है और मधिमवर्गे परिवास से तालूक रखती है निधी बचपन से ही पढ़ने में काफी तेज थी लेकिन घर से उन्हें जादा सपोर्ट नहीं मिला उनके साथ समस्या ये थी कि वो लड़की है उन लोग समझते थे कि लड़की होने की बज़़ से उन्हें कुछ नहीं करना चाहिए लेकिन इस परिस्थिती में निधी की मां उनका सहारा बनी और उनकी हमीशा मदद की कई बार निधी की मां को लोग ये कहकर पीछे हटने को कहते थे कि ये तो लड़की है जादा पढ़ा लिखा कर क्या लेगी कलेक्टर थोड़े बनेगी कई बार जादा देर तक पढ़ने को लेकर निधी को चार्टे भी खाने पड़े लेकिन हर नाजुक मोर पर मां निधी का होसला बढ़ाया 2012 में सिवल सर्विस की एकजाम दी असिलेक्ट हो गए आज राजगर की कलेक्टर है और अपने सक्त मिजाज को लेकर चर्चा में रहती है पिछले दिनों भाजपा नेता को चार्टा मारने और पलिस अधिकारी के साथ विवात को लेकर भी चर्चा में रही